नाजरीन आदाब मैं हूं युसरा और आप देख रहे हैं M.C. News इंडिया नाजरीन अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सबस्क्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सच्छी और अच्छी हबरे सबसे पहले देख सकें डॉक्टर कफील की गिरफतारी के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने इलाबाद हाई कोर्ट को दी सख्ट हिदायत कहा 15 दिन के अंदर-अंदर उनके मुकदमे को फैसल किया जाए डॉक्टर कफील को N.S.A. के तहट किया गया है गिरफतार क्या है पूरा मामला इस पर देखे हमारी मुकमल विपोर्ट हुकूमते हिनके काले कानून यानि शेर्य तर्मीने कानून N.R.C. और N.P.R. के खिलाफ मुल भर में पुर अमन एथिजाजी मुदायरों के जरिये आवाद बुलन की गई थी मुल भर में एहम शक्सियात ने इसकी मुखालफत की थी और उसको आइन के खिलाफ वर्जे करार दिया था इसी तरह अलीगर में भी इस कानून के खिलाफ तहरिक में डॉक्टर कफील ने एक तक्रीर की थी डॉक्टर कफील की तक्रीर की मुखालफत करते हुए उनके खिलाफ F.I.R. डच की गई थी और फिर उनके खिलाफ गिरफतारी का वारंट जारी करते हुए उन्हें गिरफतार कर लिया गया था डॉक्टर कफील को इस मामली में जमानक मिल गई थी लेकिन N.S.A. के तहर उनको दोबारा गिरफतार कर लिया गया डॉक्टर कफील और उनके एहले खाना को इस वक्त एक बड़ी राहत मिली जब सुप्रीम कोर्ट ने इलाबाद हाई को हिदायत दी कि उनके मुकदमे को 15 दिन के अंदर अंदर फैसल किया जाए सुप्रीम कोर्ट की से रुक्नी बेंच, चीफ जस्टिस S.A. बोटे, जस्टिस A.S. बोटना और जस्टिस V. रामा सुप्रमिनिया ने आज आज आनलाइन वर्च्वल समात करते हुए मस्कूरा बाला फैसला सुनाया वादे रहे कि शहर्य तर्मिय कानून 2019 के खिलाफ जारी तहरी तहरीक में डॉक्टर कफील ने अलीगर में एक तक्रीर की थी जिसके खिलाफ अलीगर पुलिस ने F.I.R. दर्च की थी उनके खिलाफ ये F.I.R. 13 दिसंबर 2019 को दर्च की गई थी इसके बाद उन्हें मुंबई एरपोर्ट पर 29 जनवरी 2020 को गिरफ़तार किया गया और अलीगर जेल में बंद किया गया था इसके बाद डॉक्टर कफील को जमानत मिल गई थी लेकिन जेल में निकलने से पहले ही इन पर 13 फरवरी को कौमी सलामती एक एन एस ए के तहट बंद कर दिया गया हुकूमत की इस कारवाई के खिलाफ डॉक्टर कफील की वालदा निगत परवीन ने सुप्रीम कोट में एक पिटीशन दाखिल की थी इस पिटीशन में कहा गया था कि हुकूमत के जमानत को चैलेंज करने की बजाए एन एस ए लगाया और एन एस ए भी इस मामले में लगाया जो 45 दिन पहले वाक्या हुआ था यानि 13 दिसंबर 2019 के मामले में 45 दिन बाद एन एस ए लगाया गया जो गैर कानुनी है इस पर सुप्रीम कोर्ट ने 18 मार्च 2020 को और्डर पास किया था कि उनकी जो दर्खवास है इस पर हाई कोर्ट जल अजल समात करें लेकिन इसके बाद लॉकडाउन हो गया इसके सबब समात नहीं हो सकी थी इसके बाद वर्चुल समात हुई साथ और आठ समात के बाद भी इनकी समात नहीं हुई जबके NSA तीन तीन महीने के वकफे से तीसरी मरतबा वुजिश्टा रोज बढ़ाग दिया गया चुनांचे इसके हिलाब एक मरतबा फिर डॉक्टर कफील की वालदा ने सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा खट खटाया और एक अर्जी देकर गुदारिश की के जल्द अजल्द समात कराई जाए और मुकदमे को फैसल किया जाए इस पर समात करते हुए सुप्रीम कोर्ट की सेर उपनी बेंच ने जल्द अजल्द समात का हुक्म दिया डॉक्टर कफील की वालदा की तरफ से एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड फुजेल अयूबी और सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट इंदर अजे सिंग ने शिरकत की और बहस में हिस्था लिया समात के बाद एडवोकेट अयूबी ने इंकलाब बियोरो से बात करते हुए मुकदमे की तफसील बयान की उन्होंने कहा कि ये हमारी बड़ी कामियादी है क्योंके सुप्रीम कोर्ट ने बाकाइदा हाई को हिदायत दी है कि वो इस मुकदमे को पनला दिन में फैसल करे सब्सक्राइब ने इस ए गर कानूनी है क्योंके अगर ने इस ए लगाना था तो 45 दिन पहले लगाया जाता पहले तो इस बुन्याद पर गिरफतार किया गया था कि उन्होंने मुच्तायल करने वाली तक्रीर की है लेकिन जब उन्हें इस मामले में जमानत मिल गई और अद बंदी है कि जल समात होगी और डॉक्टर कफील को कैदो बंद की जिंदगी से आजादी मिल जाएगी तो ये थी नाजरीन रोजनाम इंकलाब में शाया खबर जिससे जाहिर होता है कि डॉक्टर कफील इनको एन ऐसे के तहत गिरफतार किया गया है और अभी तक उनको रिहा सब्सक्राइब मिल जाएगी तो नाजरीन हम भी राजी रोंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए हमें दीजे इजादत और देखते रहे हैं एमेंसी डियूस इंडिया और हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए शुक्रिया खुदा प झाल